एक दिन एक बिल्ली कहीं जा रही थी तो उसने देखा कि सामने से एक बहुत विशाल कुत्ता उसकी तरफ चला आ रहा है। कुत्ते को देखकर बिल्ली बहुत डर गई और भागने लगी, लेकिन बिल्ली कुत्ते से थोड़ा कम फुर्तीली थी, इसलिए कुत्ते ने तेजी से भागकर बिल्ली को दबोच लिया और उसको मारने के लिए तैयार हो गया। तब बिल्ली गिड़गिड़ाने लगी और कुत्ते से बोली,
देखो, तुम मेरी जान बख्श दो, मैं तुम्हें रोज खाना लाके दिया करूँगी। तुम्हें खाने की तलाश में इधर उधर नहीं भटकना पड़ेगा।
कुत्ते को बिल्ली का यह प्रस्ताव बहुत अच्छा लगा और उसने बिल्ली को आगाह किया।
बिल्ली, अगर तुमने मुझे धोखा दिया और टाइम पे खाना नहीं लाके दिया तो इसका परिणाम बहुत बुरा होगा।
ये सुनकर बिल्ली बोली,
मैं कसम खाती हूँ कि मैं अपने किए वादे को हर हाल में निभाऊँगी।
उस दिन से प्रतिदिन बिल्ली कुत्ते के लिए खाना लेकर आती और कुत्ता पूरे दिन अपने डेरे पर एक जगह पड़ा रहता और बिल्ली के लाए हुए खाने को खाता। कुत्ते के बचे हुए खाने को बिल्ली खा लेती। ऐसे ही चलता रहा और महीनों बीत गए। एक ही जगह पड़े रहने के कारण और भाग दौड़ ना करने के कारण कुत्ता बहुत ही मोटा हो गया। फिर एक दिन कुत्ता बिल्ली का रास्ता देख ही रहा था। उसको बहुत जोरों की भूख लगी थी, लेकिन बिल्ली नहीं आई। आखिर हार कर कुत्ता बिल्ली को ढूँढने के लिए इधर उधर घूमने लगा। थोड़ी दूर ही गया था, उसने देखा बिल्ली कुछ खा रही है। बिल्ली को खाता देखकर कुत्ते को बहुत गुस्सा आया और वह बिल्ली से बोला,
धोखेबाज, तूने मुझे धोखा दिया है, अब तेरी खैर नहीं, अभी रुक।
इतना कहकर कुत्ता जैसे ही बिल्ली की ओर लपका, बिल्ली पहले से ही सतर्क थी, वो एकदम कूद कर वहाँ से भागने लगी। कुत्ता भी बिल्ली के पीछे पीछे भागा, लेकिन महीनों तक कुछ ना करने के कारण अब वह बिल्ली से कम फुर्तीला हो गया था। बिल्ली कुत्ते से ज़्यादा फुर्तीली हो गई थी। कुत्ता इतना मोटा और भारी हो गया था कि वह ज़्यादा दूर तक बिल्ली का पीछा नहीं कर सका और थक कर वहीं बैठ गया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें दूसरों पर आश्रित नहीं रहना चाहिए, हमें अपना काम स्वयं करना चाहिए। अपने काम के लिए दूसरों पर निर्भर होने पर हम कमज़ोर हो जाते हैं और फिर हम उस काम को उतने अच्छे से नहीं कर पाते हैं।